ब्रॉट तो यू बाई बैद्डिनाद रूम आर्थोगोट, मास पेशियों एवं जोडों के दर्द में लाबकारी विरोज प्रदर्शन की ये उग्र दश्वीने इलहाबाद उनिवर्सिटी की हैं यहां फीस बढ़ोत्री को लेकर पिछले एक महीने से लगातार अंदोलन चल रहा है महीं सोमवार को भाजपा और आरैसस से जुड़े छात्र संगठन अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशत दे धरना बोल दिया एवी बीपी ने इलहाबाद उनिवर्सिटी के गेट पर ताले जड़ दिये और विश्विद्याले प्रशासन के खिलाब जम कर नारे बाजी की इसको लेकर पुलिस और छात्रों के बीच काफी बहस हुई जिससे युनिवर्सिटी केमपस में काफी गहमा गहमी चाही रही जिसके बाद युनिवर्सिटी केमपस में भारी पुलिस को तैनात कर दिया गया वहीं आंदोलन कारी छात्रों का कहना है कि जब तक 4 गुना फीज वापस नहीं होगी तब तक आंदोलन वापस नहीं लिया जाएगा वहीं लाद अदोलन कारी छात्रों के समर्थन में पहुँची उन्हें कहा कि विश्विद्याले छात्रों से बात नहीं करना चाहता बलकि उलट प्रॉक्टर कहते हैं अगर छात्रों को नहीं हटाया गया तो मैं धरने पर बैठ जाओंगा लेकिए ये इस बात का प्रमाण है कि इलाहबाद विश्विद्याले की दुर्गती के सथ तक पहुँच गई है जहाँ पे 21 दिन से छात्र आमरण अंशन पर बैठे हूँ वहाँ पर विश्विद्याले प्रशाशन छात्रों से समवाद नहीं करना चाहता है आज के यूग चात्रों को गरिफ्तार नहीं किया गया तो मैं धरने पर बैठ जाओ एक तरफ आप हमें सिक्षक होने की दुवाई देखते हैं सिक्षक तो होता है जो ये कहे कि मेरे चात्रों को मत ले जाओ और मैं अपने चात्रों के साथ खड़ा हूँ सिक्षकों के तो वह उधारण है हमारे पास देश में लेकिन एक सिक्षक हमारे पास ऐसे हैं हमारे प्रॉक्टर जो कहते हैं कि इनके ऊपर मुकदमा लिखिये इनको गिरिफ्तार करिये तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके का रवईया है विश्विद्याले प्रशाशन का इस भी सोचल मीडिया पर छात्रों ने उनिवस्टी के वाइस चांसलर संगीता सिर्वास्तों के लापता होने का पोस्टर वारल कर दिया वारल पोस्टर में लिखा गया कि वाइस चांसलर पिछले कुछ महीने से लापता है आखरी बार उन्हें दिल्ली की फ्लाइट लेते हुए देखा गया था उसके बार से वह लापता है अगर कोई भी हमें लापता खुलपती से मिलवा दे तो इलाबा दिवश्टी के पूरे चात्र उनके रिडी रहेंगे प्रियागरास से आनंदराज की रिपोर्ट की तक